मंदिर में अगर दिया लगाने जा रहे हो, बाती लगाई है आपने मंदिर के अंदर, तो कुछ दिर बेखिए, कुछ दिर इस्मरन करिए, हमारे यहां तो यहां तक कहा गया है कि किसी मुर्दे को अगर जलाया भी जाता है, तो कपाल किरिया तक रुकना पड़ता है, कि बत्ति लगती है गोल बत्ति लगती है गोल वाली ये बत्ति हमेसा कोई विश्ण बगवान की पूजन कर रहे हो शिवजी की पूजन कर रहे हो कोई अन्य देवता का कर रहे हो तो गोल बत्ति लगाई जाती है बगवान के मंदिर में पूजन कर रहे हो तो गोल बत्ति पूजन में, जितनी में माताओं की आप पूजन करोगे, जितनी विदेवियों की आप इस्मरन करोगे, उसमें लंबी बत्ती का प्रमान है, पित्रों को कभी गोल बत्ती नहीं लगती, आप मटके के पास में, परिंडे के पास में, जल के पात्र के पास में, कोई भी अगर द लगाओ दिया लगाओ पित्र संत रहेंगे तो पित्रों को संत रहो मना नहीं है पर दिया लगाने का नियमें कि पित्रों को अगर आप दिया लगा रही हो मट्के के पास परिंडे के पास या अमवस्या के दिन पित्रों के लिए अगर दीप लगा रही हो तो गोल बत्ति लगाना है पित्रों के लिए अगर दीप लगाना है तो लंबी बत्ती लगाई है लंबी बत्ती का प्रमाण हमर्यां सास्तिकर गौल बत्ती का और सुन्दर चरित्र कहा यदी कि आपके जीवन में बहुत जादा लच्छमी से तकलीप है तश्ट बहुत जादा है या संबंद खराब हो रहे हैं बहु और बेटों के संबंद खराब हो रहे हैं आदालत में बात चली गई कि लड़की और लड़के का तलाक होने वाला है बहु अपने घर जाकर बेड़ गया आने को तयार नहीं है जमाई अपने घर रे गया लड़की को लाने को तयार नहीं है सास बहु में आपस में तनबन चल रही है प्रेम बिलकुन नहीं है या लच्मी आती ही नहीं बहुत कश्टे है जमीन जाय जाट पड़ी भीख नहीं रही तो एक काम करना इतना दुख अगर आपके जीवन में है तो कार्तिक के महिने तक रुखो और कार्तिक का महिना आए त्रेयोदशी तिथी आए कोई सब्सक्राइब कोई सीवी त्रेयोदशी प्रदोश कोई सीवी प्रदोश तिथी आए उस दिन तुल्सी की लकड़ी पहले से तुल्सी आपकी घर में अगर सूखी हो तुल्सी सूख गई हो तो उसकी जो लकड़ी होती है उस लकड़ी का साथ लकड़ी का बंडल बना कर दीप बना लो लकड़ी का दीप मतलब लकड़ी पतली पतली डालियों को लेकर कच्चे सूत से उसको बांद कर घी में डुबक दो कार्ति के महिने में शुकल पक्ष की त्रयोध रशी तिथी जब आए प्रदोश का जब भृत आए उस दिन भगवान के मंदिर में श्यू मंदिर में नहीं भगवान किसी देवता के मंदिर में नारहेन के मंदिर में कृष्ण मंदिर में राम मंदिर में किसी भी मंदिर में मं मंदिर ना हो तो अपने गर के मंदिर में शाम के समय पर उस तुल्सी की लकड़ी का दीप भी डाल कर जो दीफ प्रगण कर देता है जला देता है ज़िए घर में कभी संवधा की कमी नहीं हो ती महाराज विश्हु पुराण ने इस पर लिखा इसलिए सायद कहा जाता है कि भगवान को सर्वस्रेश्ट कौन सा Čगन बढ़न किया भगवान को सर्वस्रेश्च Become सठ्वाइब्गवान को में जिए जुए तो जी जी जिए हरी तो जीते जी निप पूण साुव सूख जा ए उसकी जड़को निकाल लिया जाए repet को पनी में धो लिया जाए धोने के बाद उसको सिल्वटे पर पथर पर घिसा जाए और घिसकर उसमें थोड़ा सा कुंकू रोली डालकर तैयार करकर जो भगवान विश्णों के मस्तथ पर विश्ण राम के मस्तथ पर लगा देते हैं और उसकी एक बिंदी अपने हिर्दय प भाव है शिव महापुराण में रुद्रचंदन का प्रमान दिया जाता है अगर आपने लिंग पुराण पड़ी हो तो उसका पांच में इसकंदा बस्च पढ़िएगा मारत और शिव महापुराण अगर पढ़ रहे हो तो उसका कुमार एखंड पढ़िएगा जिसमें रुद्रात्री पर लपेट लिया जाता है तीन रुद्रात्री पर उस चंदन को लपेट लिया जाता कैसले की छिवरतर्री को सब फल दाई होती है अगर आप पंचान में देखेंगे तो शिवरात्र लीक्षी तरी आती है हर महीने पर पर रुद्र चन्नन अर्थात जो चन्नन का आपने तीन मुखी रुद्राच्ठे में लेपन करा है उसका गोला बना या है वो चंदन अच्छा मोटा मोटा कर लेना अच्छा बढ़िया एसा नहीं थोड़ा वहती लगा पूरा रुद्राच दिखना नहीं चाहिए पूरा लपेट कर उसको शंकर के शिवलिंग पर लिजा कर रख दीजिए और फिर धीरे धीरे शंकर भगवान कवर जला विशेक करना प्रारम कर दीजिए वो चंदन पूरा धीरे धीरे शंकर के शिवलिंग पर डलना चाहिए शंकर के मोल मंत्र श्री शिवाय नमस्त ध्रम का जाब करिए यह कह लाता है रुद्र चंदन इस चंदन के अभिशेक से महराज जो काम नहीं होता आप करकर उस कारे को